नमस्कार, आप देख रहे हैं TNP NEWS. मैं हूं आपके साथ दीपिका ओझा। चलिए शुरुआत करते हैं उत्तर प्रदेश की खबरों की। cm yogi adityanath दिवंगत विधायक अरविंद गिरी को श्रद्धांजलि देने गोला पहुंचे। सीएम ने अरविंद गिरी के आवास पर उनके परिजनों से मुलाकात कर सांत्वना दी। इस दौरान सीएम ने कहा कि विधायक के जो सपने अधूरे रह गए हैं उनको वो पूरे करेंगे और आश्वस्त किया कि पूरे परिवार के साथ पार्टी खड़ी है। बता दें कि जिस दिन अरविंद गिरी का निधन हुआ था उसी दिन मुख्यमंत्री yogi adityanath ने विधायक के छोटे भाई राजेश गिरी को फोन कर सांत्वना दी थी और शीघ्र गोला आने की बात कही थी। वहीं बेहतर कानून व्यवस्था हो तो कैसे किसी प्रदेश का कायाकल्प हो सकता है, इसका उदाहरण यूपी बनकर उभरा है। दरअसल cm yogi adityanath के पिछले पांच वर्षों के कार्यकाल में प्रदेश विदेशी निवेशकों की पहली पसंद बन गया है। प्रदेश में 24 से ज्यादा देशों ने 50,000 करोड़ रुपए का निवेश किया है और अब ऐसी उम्मीद जताई जा रही है कि अगले साल जनवरी में होने वाले ग्लोबल इन्वेस्टर समिट 23 से प्रदेश में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश और बढ़ेगा। इससे प्रदेश में 10 लाख करोड़ रुपए के निवेश का लक्ष्य भी पूरा होने की संभावना है। बता दें कि cm yogi ने प्रदेश में औद्योगिक माहौल बनाने के लिए लगातार प्रयास किए हैं। पहले कानून व्यवस्था को दुरुस्त किया और फिर निवेशकों को भयमुक्त वातावरण का वादा निभाया। औद्योगिक विकास विभाग ने विदेशी निवेश को लेकर बनाई डेडिकेटेड हेल्पलाइन भी बनाई गई है। इसका परिणाम रहा कि पिछले पांच वर्षों में 12 देशों से 26,371 करोड़ रुपए के निवेश प्रस्ताव मिले। उनतालीस परियोजनाओं के लिए भूमि आवंटित हुई। ऐसी उम्मीद जताई जा रही है कि इन निवेश से अड़तीस हजार से ज्यादा लोगों को रोजगार मिलेगा। समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष akhilesh yadav ने विपक्षियों का नाम लिए बिना बड़ा हमला बोला है। उन्होंने सपा का विरोध करने वाले राजनीतिक दलों को बीजेपी का लाउडस्पीकर बताते हुए कहा कि सत्ताधारी दल अनाप शनाप बातें कहलवा रही है। akhilesh yadav ने ट्वीट कर लिखा कि 24 के चुनाव में अपने खिलाफ जनता के आक्रोश व जनहित के काम करने वाले दलों की एकजुटता देखकर बीजेपी बौखला गई है, इसलिए अपने लाउडस्पीकर दलों से अनाप शनाप बातें कहलवा रही है। वहीं प्रगतिशील समाजवादी पार्टी के प्रमुख Shivpal Yadav ने बड़ा बयान दिया है। उन्होंने 2024 के लोकसभा चुनाव में बीजेपी के साथ चुनाव लड़ने के संकेत दिए हैं। दरअसल Shivpal Yadav ने 2024 में पार्टी के सत्ता में होने की बात कही। शिवपाल के इस बयान से सियासी हलकों में सरगर्मियां तेज हो गई हैं। वहीं जानकारी के मुताबिक प्रसपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष शिवपाल सिंह यादव ने संगम नगरी प्रयागराज में ये बयान दिया है। उन्होंने कहा कि 2024 में प्रगतिशील समाजवादी पार्टी अपने संगठन के बूते सत्ता में रहेगी। यूपी में मथुरा के बांके बिहारी मंदिर में मची भगदड़ की जांच के लिए गठित जांच कमेटी ने प्रदेश सरकार को अपनी रिपोर्ट सौंप दी है। अब सबकी निगाहें योगी के अगले कदम पर टिकी हुई हैं। सूत्रों की माने तो हादसे में जिन लोगों की लापरवाही सामने आई है उनके खिलाफ कठोर कार्रवाई सीएम कर सकते हैं। रिपोर्ट का अध्ययन करने के बाद ही सीएम अगला कदम उठाएंगे। उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, बिहार और मध्य प्रदेश के कई जिलों में इन दिनों बच्चा चोर गिरोह के सक्रिय होने की अफवाह फैली है। इस अफवाह के चलते लोगों में इस कदर दहशत है कि लोग बच्चा चोर समझकर निर्दोष लोगों की पिटाई तक कर दे रहे हैं। यूपी के प्रयागराज, रायबरेली और कौशाम्बी जिले में ऐसी घटनाएं हुई, जबकि बिहार के सीतामढ़ी और मोतिहारी जिलों से भी ऐसी घटनाएं सामने आई हैं। वहीं पीलीभीत में दबंगों की दबंगई खत्म होने का नाम नहीं ले रही है। मामला सदर कोतवाली इलाके के सिविल लाइंस का है, जहां कोर्ट जा रही एक महिला अधिवक्ता ने आरोप लगाया है कि उसके साथ कुछ दबंगों ने बीच सड़क पर छेड़छाड़ की है। महिला अधिवक्ता ने बताया कि कोर्ट में पिछले दो साल से जमीन के विवाद को लेकर मुकदमा चल रहा था, जिसकी सुनवाई के लिए ही वो कोर्ट जा रही थी। तभी कुछ दबंगों ने उसके साथ अभद्र व्यवहार किया, जिसके बाद पीड़िता युवती ने एस एसपी से घटना के बारे में लिखित में शिकायत दी। शिकायत के मिलने के बाद एसपी ने स्थानीय पुलिस को मामले की जांच करने के आदेश दिए। बरेली में हर साल की तरह इस साल भी 128वीं भगवान वाल्मीकि शोभा यात्रा शरद पूर्णिमा के दिन निकाली जाएगी। ये यात्रा प्राचीन वाल्मीकि मंदिर से निकाली जाएगी। इस यात्रा को लेकर अधिकारियों ने कहा कि भगवान वाल्मीकि शोभा यात्रा सामाजिक सद्भावना एवं संस्कृति के लिए बरेली में प्रमुख रूप से जानी जाती है, जिसमें मुख्य अतिथि के रूप में कैंट विधायक संजीव अग्रवाल, सह प्रदेश कोषाध्यक्ष भाजपा उपस्थित रहेंगे। साथ ही कहा कि यह शोभा यात्रा कौमी एकता की मशाल प्रज्वलित कर सामाजिक सद्भावना को मजबूत करती है। वहीं बरेली में अश्लील वीडियो बनाकर ब्लैकमेलिंग से परेशान एक युवक ने अपने दोस्त का प्राइवेट पार्ट काट दिया। इतना ही नहीं, इसके बाद दोनों में मारपीट भी हुई, जिससे दोनों गंभीर रूप से घायल हो गए। बताया जा रहा है कि दोनों दोस्तों में से एक युवक समलैंगिक है और उसके दोस्त से संबंध थे। इन्हीं संबंधों के चलते समलैंगिक युवक ने होटल में कमरा बुक कराया और कुछ देर बाद उसका दोस्त भी वहां पहुंच गया, जिसके बाद कमरे के अंदर दोनों में किसी बात को लेकर विवाद हुआ और विवाद इतना बढ़ गया कि धारदार हथियार से एक दूसरे पर वार कर घायल कर दिया गया। सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची और दोनों घायलों को अस्पताल में भर्ती कराया गया। साथ ही केस दर्ज कर मामले की जांच शुरू कर दी गई है। चलिए फिलहाल के लिए वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का।
ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत है। रुक करते हैं अगली खबर का। बदायूं शहर में लगातार हो रही चोरी की घटनाओं को रोकने के लिए पुलिस ने एक विशेष अभियान चलाया, जिसके तहत पुलिस ने तीन शातिर चोरों को गिरफ्तार किया है। चोरों के पास से कैश और जेवरात बरामद किए गए हैं। वहीं पुलिस ने आरोपियों को हिरासत में लेकर आगे की कार्रवाई शुरू कर दी है। बदायूं पुलिस के हाथ बड़ी सफलता लगी है। मुखबिर की सूचना के आधार पर पुलिस ने होटल में छापेमारी की। इस दौरान कई युवक और युवतियों को हिरासत में लिया है। बता दें कि पुलिस के मुताबिक होटल के नाम पर देह व्यापार का धंधा चल रहा था। पुलिस का कहना है कि सभी से पूछताछ चल रही है। चलिए फिलहाल के लिए उत्तर प्रदेश की खबरों में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। खबरों को विस्तार से जानने के लिए हमारी वेबसाइट www.tnpnews.in पर विजिट करें। धन्यवाद।